Loksabha चुनाव के लिए दूसरे और तीसरे दौर के लिए चुनाव प्रचार चरम पर है और BJP Congress समेत दूसरे दल अपने अपने उम्मीदवारों के चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। BJP अध्यक्ष Amit Shah और Congress अध्यक्ष Rahul Gandhi ने आज गुजरात में चुनावी रैली की है। वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव और बीएसपी प्रमुख मायावती ने उत्तर प्रदेश में अपने गठबंधन के लिए वोट मांगे। विभिन्न दलों के नेता मतदाताओं को लुभाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। और इधर राफेल लड़ाकू विमान सौदे को लेकर Congress लगातार झूठ बोल रही है और Rahul Gandhi को राफेल सौदे पर उनके बयान के लिए सुप्रीम कोर्ट से नोटिस मिला है। BJP अध्यक्ष Amit Shah ने आज गुजरात के गिर सोमनाथ के कोदिनार में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ये बातें कही। Amit Shah ने आरोप लगाया कि Congress बार-बार झूठ बोलती है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने प्रारंभिक तकनीकी आपत्ति पर मामले की सुनवाई की और अपना आदेश पारित किया, लेकिन Congress अध्यक्ष ने कहा कि शीर्ष अदालत ने राफेल मुद्दे पर सरकार को फटकार लगाई है, जबकि हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। BJP अध्यक्ष ने कहा कि अदालत ने सिर्फ एक प्रारंभिक आपत्ति हटाने का काम किया था, मामला अभी भी चल रहा है। Amit Shah ने यह भी कहा कि झूठ बोलना, उसे बार-बार दोहराना Congress पार्टी का स्वभाव बन गया है।
તો સાત કરોડ ગરીબ માતાઓને ગેસના સિલિન્ડર એના ઘરમાંથી ધુમાડો મુક્ત કરવાનું કામ નરેન્દ્ર મોદી સરકારે કર્યું. આઠ કરોડ, આઠ કરોડ ગરીબ પરિવારોના ત્યાં ટોયલેટ બનાવવાનું કામ ભારતીય જનતા પાર્ટીની નરેન્દ્ર મોદી સરકારે કર્યું. અઢી કરોડ ગરીબોને ગરીબોના મકાન આપ્યા. અઢી કરોડ લોકોના ઘરમાં વીજળી પહોંચાડવાનું કામ કર્યું. સિત્તેર વર્ષ સુધી તમે લોકોના ઘરમાં વીજળી નતા પહોંચાડી શક્યા. આ ભારતીય જનતા પાર્ટીની નરેન્દ્ર મોદી સરકારે વીજળી પહોંચાડવાનું કામ.
और उधर Congress अध्यक्ष Rahul Gandhi ने गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में Congress उम्मीदवार के पक्ष में चुनाव प्रचार किया। आज उन्होंने भावनगर को संबोधित किया और आरोप लगाया कि BJP ने पांच साल में कोई काम पूरा नहीं किया है, अपने वादे पूरे नहीं किए हैं और झूठ बोलकर गुमराह ही किया है। उनकी पार्टी अगर सत्ता में आई, यानी अगर Congress सत्ता में आती है तो न्याय होगा। उनका मतलब न्यूनतम आय गारंटी योजना से था।
झूठ था, सच्चाई है हिंदुस्तान की सरकार 20% गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में 3,60,000 रुपए 5 साल के डाल सकती है। 15 लाख का झूठ, 3,60,000 रुपए की सच्चाई आपके सामने।
और इससे पहले Congress अध्यक्ष Rahul Gandhi ने आज उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में चुनावी रैली की। इस मौके पर उन्होंने केंद्र की BJP सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप लगाया और कहा कि रोजगार, किसानों और अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर सरकार वादे पूरे करने में विफल रही है। उन्होंने न्याय योजना का जिक्र करते हुए कहा कि Congress सत्ता में आती है तो हर गरीब को साल में बहत्तर हजार रुपए मिलेंगे। रैली में Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा भी मौजूद थीं। और आप देख सकते हैं कि प्रियंका गांधी वाड्रा भी Rahul Gandhi के साथ मौजूद थी। खासतौर पे न्याय योजना को लेकर Rahul Gandhi बोले, उन्होंने कहा कि हर गरीब को साल में बहत्तर हजार रुपए मिलेंगे और BJP ने जितने वादे वादे किए थे उसे पूरा करने में वो विफल रही है। रोजगार, किसानों और अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर खासतौर पे उन्होंने निशाना साधा BJP सरकार पर। तो आप देख सकते हैं कि प्रियंका गांधी मौजूद थी मंच पर और इस दौरान उन्होंने वादा किया कि Congress जैसे ही सत्ता में आएगी न्याय योजना लागू की जाएगी और इसके तहत गरीबों को सालाना बहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे, उनके अकाउंट में दिया जाएगा। और केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि जितने भी वादे किए उसे पूरा करने में विफल रही है सरकार, चाहे वो रोजगार का मसला हो, किसानों का मसला हो या फिर देश की अर्थव्यवस्था, BJP सरकार हर मसले पर विफल रही है। और अब अगर Congress सत्ता में आती है तो अपने सभी वादों को पूरा करेगी और न्याय योजना को लेकर खास तौर पर Rahul Gandhi ने उम्मीद बनाई जनता के बीच और कहा कि Congress के सत्ता में आते ही गरीबों के दिन जो हैं वो बदल जाएंगे। और इस दौरान उनके साथ प्रियंका गांधी भी स्टेज पर मौजूद थी। दूसरी तरफ बीएसपी प्रमुख मायावती ने उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में रैली को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि गठबंधन की ताकत लगातार बढ़ रही है, जिससे विरोधियों में बेचैनी है। मायावती ने लोगों को Congress और BJP के लुभावने वादों से सावधान रहने को कहा।
वह अन्य और पार्टियों की जो भी यहाँ सरकारें रही हैं तो वह देश व आम जनहित के मामलों में ज्यादातर विफल ही साबित हुई हैं, जिन्हें अब आप लोगों को भी इस चुनाव में या केंद्र की सत्ता में किसी भी कीमत पर आसीन नहीं होने देना है, जिनको आप लोग कई कई बार आजमा भी चुके हैं। हालांकि सत्ता प्राप्त करने के लिए यहाँ सभी विरोधी पार्टियां किस्म किस्म के साम दाम दंड भेद आदि हथकंडे इस्तेमाल करने की भी पूरी पूरी कोशिश करेंगी, जिनसे आप लोगों को इस चुनाव में भी हर मामले में वह हर स्तर पर काफी ज्यादा सावधान रहना है।
समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज उत्तर प्रदेश के कासगंज और मुरादाबाद में चुनाव प्रचार किया। उन्होंने Congress और BJP पर हमला बोलते हुए कहा कि सपा, बसपा और लोकदल का गठबंधन महापरिवर्तन के लिए हुआ है। उन्होंने कहा कि रैली में आई भीड़ को देखकर लगता है कि पार्टी को दूसरे दौर में भी भरपूर समर्थन मिलेगा।
बड़ी संख्या में आप लाए आए हैं और ये जो जोश और मनोबल दिखाई दे रहा है, हमें पूरा भरोसा है कि इस बार मुरादाबाद से गठबंधन के प्रत्याशी ऐतिहासिक वोटों से जीत करके जाएँगे।
आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में चुनाव आयोग ने सख्त कदम उठाया है। चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बहुजन समाज पार्टी प्रमुख मायावती के प्रचार करने पर कल से रोक लगा दी है। अब योगी आदित्यनाथ कल सुबह छह बजे से अगले बहत्तर घंटे तक चुनाव प्रचार नहीं कर पाएँगे। वहीं मायावती के लिए 48 घंटे तक ये रोक लागू रहेगी। इस दौरान दोनों नेता रैली, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाएँगे। साथ ही सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी नहीं कर पाएँगे। दोनों नेताओं पर चुनाव प्रचार के दौरान धार्मिक आधार पर बयानबाजी का आरोप है, जिसका संज्ञान लेते हुए ये कार्रवाई चुनाव आयोग की ओर से की गई है। उधर राष्ट्रीय महिला आयोग ने समाजवादी पार्टी नेता आजम खान को कल रामपुर में BJP प्रत्याशी जयाप्रदा के खिलाफ कथित टिप्पणियों के बारे में नोटिस भेजा है। आयोग ने कहा कि उनका बयान महिलाओं के सम्मान और प्रतिष्ठा के प्रति अनादर दिखाती है। BJP ने समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता मुलायम सिंह यादव से कहा है कि वो इस मामले में मूक दर्शक न बने। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और BJP नेता केशव प्रसाद मौर्य से बातचीत की हमारे संवाददाता नव विक्रम सिंह ने।
उत्तर प्रदेश में पहले चरण का चुनाव हो चुका है। राजनीतिक दल दूसरे चरण की तैयारी में जुटे हुए हैं। हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी। सर, आपका स्वागत है Rajyasabha TV में।
धन्यवाद बहुत।
सर, पहला सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, उत्तर प्रदेश में प्रथम चरण का जो चुनाव हुआ है उस, उसमें कितनी उम्मीदें हैं पार्टी को और आ, कितना मतदान से कितना उत्साहित?
देखिए, पहले चरण में जो 2014 का रिजल्ट था वो शत प्रतिशत था और 2019 का रिजल्ट भी शत प्रतिशत है। गठबंधन हो या Congress हो, कहीं भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले पे नहीं ठहर रही है। देश ने माननीय नरेंद्र मोदी जी को फिर से भारत का प्रधानमंत्री बनाने का मन बनाया हुआ है। भ्रष्टाचार मुक्त भारत, हर व्यक्ति के मन में बैठा हुआ है कि अगर कोई बना सकता है तो वो माननीय नरेंद्र मोदी जी कर सकते हैं।
जी
आतंकवाद का अंत अगर करने की दिशा में कोई मतलब ईमानदारी से और निर्णायक मतलब स्थिति में पहुंच करके आतंकवाद को समाप्त कर सकता है तो मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार में समाप्त किया जा सकता
सर, लेकिन अगर आ, बात करी जाए विकास के मुद्दों पर, आपने कहा था कि और साथ ही आ, केंद्र सरकार ने ये बात कही थी, BJP सरकार ने, कि विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा, लेकिन पिछले दिनों जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि राजनीतिक जो बोलचा भाषा है वो चाहे वो बीएसपी की तरफ से हो चाहे BJP की तरफ से हो, कई बार बार निशाने पर लिया जा रहा है। ऐसे में क्या पोलराइजेशन की कोशिश है? विपक्ष का आरोप है BJP पोलराइज करने की कोशिश कर रही है।
है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मुद्दा विकास है, भारतीय जनता पार्टी का मुद्दा सुशासन है, भारतीय जनता पार्टी का मुद्दा जो सत्तर साल में जिन गरीबों को, जिन ज़रूरतमंदों को जो सरकार की योजनाओं के माध्यम से मिलना चाहिए तो उन तक पहुंचाने का मामला है। हम इस तरह के विषयों में जाते नहीं, लेकिन अगर कोई, मैं अगर हनुमान जी को भगवान जी मानता हूं और कोई हनुमान जी के बारे में ऐसी टिप्पणी करेगा जो मुझे नहीं बर्दाश्त हो सकती है, तो जब मुझे नहीं बर्दाश्त हो सकती है तो कोई भी हनुमान जी का भक्त होगा, कोई राम जी का भक्त होगा और हनुमान जी के बारे में कोई उनके नाम के आगे कोई ऐसे शब्द को जोड़ेगा जो शब्द का प्रयोग करने मात्र से विवाद शुरू हो सकता है, तो ऐसा विवाद करने वालों के खिलाफ आयोग को गंभीरता से संज्ञान लेकर के कठोरता से कार्रवाई करना चाहिए।
BJP ने उत्तर प्रदेश के सात Loksabha सीटों के लिए उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। अभिनेता रवि किशन को गोरखपुर से उम्मीदवार बनाया गया है, तो वहीं संत कबीर नगर से मौजूदा सांसद शरद त्रिपाठी का टिकट काटकर प्रवीण निषाद को टिकट दिया गया है। साथ ही देवरिया से रमापति राम त्रिपाठी भाजपा के उम्मीदवार बनाए गए हैं। और एक बार फिर बात कर लें आज चुनाव प्रचार की, तो गुजरात में BJP और Congress ने अपना पूरा दम लगाया है। आइए रुक कर लेते हैं हम गुजरात का। रविंद्र श्योरान मेरे सहयोगी वहां मौजूद हैं अहमदाबाद में। रविंद्र, जानना चाहेंगे आपसे किस तरह का चुनाव प्रचार आज वहां देखने को मिला, खास तौर पर जो वीवीआईपी मूवमेंट्स हुए हैं BJP और Congress की तरफ से।
देखिए, बड़ा अहम चुनाव है गुजरात में, जिस तरीके से लगातार, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah का ये गृह प्रदेश है और लगातार कोशिश की जा रही है कि किस तरीके से जो 2014 की कामयाबी था उसको फिर से दोहराया जाए, जहां जब 26 की 26 सीटें Loksabha की तमाम BJP की झोली में आई थी। Congress पार्टी काफ़ी उत्साहित तब दिखी जब दो विधानसभा का चुनाव हुआ और उसमें BJP के सामने Congress पार्टी को ठीक ठाक जो है वो सीट मिली और वोट परसेंटेज भी उनका बढ़ा।
जी।
तो काफ़ी कांटे का मुकाबला इस बार यहाँ पर देखने को मिल रहा है। BJP और Congress के तमाम दिग्गज जो हैं वो लगातार रैलियां और रोड शोज कर रहे हैं। हम लोग जिस Loksabha क्षेत्र में खड़े हैं, BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं और लगातार कोशिश की जा रही है कि किस तरीके से गुजरात का जो विकास हुआ है, गुजरात का मॉडल था, उसको 2014 में जन जन तक पहुंचाने की कोशिश की गई थी BJP की तरफ से। और आज जो है दो पिछले पाँच साल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में जो काम हुए हैं विकास के और राष्ट्रवाद की बात है या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा का जो मुद्दा है उसको किस तरीके से जनता तक पहुंचाया जाए, उसके आधार पर, विकास के आधार पर वोट मांगने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है।
जी।
BJP के जो स्टार कैंपेनर हैं वो अलग अलग क्षेत्रों में लगातार रैलियां कर रहे हैं।
जी।
राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो है वो रैलियां की हैं और पन्ना प्रमुख से लेकर अलग अलग सम्मेलन जो किए हैं। आज जो है Rahul Gandhi जो कि Congress पार्टी के अध्यक्ष, उन्होंने भी रैली की और जनता से अपील की।
जी।
Congress पार्टी काफ़ी उत्साहित तब से है जब विधानसभा में उनको ठीक ठाक जो है वोट प्रतिशत मिला था।
हम्म।
देखिए, ये इलाका पिछले पंद्रह साल से, उसके पहले से BJP के पास रहा है। विधानसभा में लगातार चुनाव BJP बड़े भारी अंतर से यहाँ पर जीतती रही है और BJP के बड़े हाई स्टेक्स इस इला इस प्रदेश में हैं। प्रधानमंत्री लगातार कोशिश कर रहे हैं कि पिछली बार जिस तरीके से 26 की 26 सीटें जीती थी वो दोबारा से जीती जाएं और गुजरात के विकास का जो मॉडल था जिसकी वजह से पूरे देश में उन लोगों को 2014 में कामयाबी हासिल हुई थी, उसको एक बार फिर से दोहराया जाए। इसके लिए बड़े नेता लगातार यहाँ पर कार्यक्रम बना रहे हैं और हर क्षेत्र में गांव देहात से लेकर व्यापारी और कर्मचारी तक सबको अपनी बातों को पहुंचाने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है।
जी। चलिए रविंद्र, आप नजर बनाए रखें और हम लौटेंगे आपके पास इलेक्शन अपडेट के लिए।
अभिलाषा।
फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका अहमदाबाद से हम हमारे साथ जुड़ने के लिए। और जैसा कि रविंद्र बता रहे थे, गुजरात गृह राज्य है प्रधानमंत्री का, BJP अध्यक्ष Amit Shah का, तो जाहिर तौर पर सबसे ज़्यादा उम्मीदें, उनकी प्रतिष्ठा BJP की वहाँ लगी हुई है और Congress ने भी कोई कमी नहीं छोड़ी है प्रचार में। बढ़ते हैं आगे। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव के दौरान अपनी रैलियों में धार्मिक आधार पर वोट मांगने वाले नेताओं पर कार्रवाई न करने को लेकर चुनाव आयोग की सीमित शक्तियों को लेकर नाराजगी जताई है। चीफ जस्टिस की अगुवाई वाली बेंच ने चुनाव आयोग के प्रतिनिधियों से मंगलवार को कोर्ट में पेश होने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने ये याचिका की सुनवाई करते हुए ये तमाम बातें कही और इस याचिका में उन दलों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई थी जिनके नेता धर्म और जाति के आधार पर चुनाव में वोट मांगते हैं।
साठ के दशक से बंगाल के जिस नक्सल बाड़ी से नक्सली मूवमेंट निकला और जिसे लेफ्ट का गढ़ माना जाता रहा है, वहां अब बदलाव की बयार बह रही है। दार्जिलिंग Loksabha सीट के तहत आने वाले नक्सलबाड़ी में लोग अब ऐसी सरकार या नेता की बात कर रहे हैं जो उन्हें रोजगार दें और विकास करें। अब नक्सल विचारधारा की यहाँ कोई चर्चा नहीं है।
दार्जिलिंग की तराई में और नेपाल सीमा से सटा है नक्सलबाड़ी, जिसका जिक्र आते ही एक हिंसक आंदोलन की तस्वीर उभरती है, जहां किसानों के आंदोलन को माओवाद का रूप दे दिया गया था, लेकिन आज उसी के जन्म स्थान में कोई नाम लेने वाला नहीं है। नक्सलबाड़ी में अब लोग विकास और रोजगार को बड़ा मुद्दा मानते हैं।
दार्जिलिंग के तहत आने वाला नक्सलबाड़ी विधानसभा क्षेत्र अब पूरी तरह बदल चुका है। अब ये वो दौर नहीं है जब उन्नीस सौ सड़सठ में यहाँ हिंसक आंदोलन हुआ था। नक्सलबाड़ी नाम का सिर्फ नक्सलबाड़ी है और यहाँ पर जनजीवन बिल्कुल सामान्य लोगों की तरह है, लेकिन नक्सलबाड़ी में लोग विकास की राह देख रहे हैं। साथ ही बिजली, सड़क, पानी यहाँ पर भी मुद्दा है और नक्सलबाड़ी में अब इन सात जो, अ, माओवादी आंदोलन वाले जो नेता थे, जो उनके प्रवर्तक थे, उनको छोड़कर अब कोई भी और निशान यहाँ पर नजर नहीं आता।
हम लोग क्या सोचेंगे, अब जो अच्छा विचार होगा उसी को वोट देंगे। हम लोग तो माने रोजी रोटी का लिए बहुत तकलीफें करता है।
नक्सलबाड़ी तो अभी तो ऐसे ही हाल चाल सब ठीक ही है, कोई ये नहीं है। हाँ, और सब लड़का सबका अगर नौकरी शोकरी मिल जाए, हाँ, ये तो सबसे अच्छा है।
Loksabha चुनावों के बीच नक्सलबाड़ी की जुदा तस्वीर दिख रही है। सीपीएम का गढ़ रहे नक्सलबाड़ी में रामनवमी के विशाल जुलूस को देखकर यहां के बदलते प्रभाव को साफ महसूस किया जा सकता है।
माहौल क्या देखेंगे अभी, माहौल देखिए अभी राजनीति में चल रहा है तृणमूल और BJP, दोनों का चल रहा है टक्कर। दूसरा तो Congress और सीपीएम तो गया।
दार्जिलिंग में वैसे तो 2009 और 2014 के Loksabha चुनाव में BJP को जीत मिली थी, लेकिन अब तक यहां की 7 विधानसभा में किसी पर BJP को सफलता नहीं मिली। 3 पहाड़ी सीटों पर जहां गोरखा राजनीतिक दल, वहीं तराई की 4 सीटों पर लंबे वक्त से सीपीएम जीत दर्ज करती रही है।
अ, जो वामपंथ और Congress उसका एक गढ़ हुआ करता था, उसको यहाँ पर दक्षिणपंथ यानी BJP से एक चुनौती मिलती हुई जरूर दिख रही है। और नक्सल, अ, जो बाड़ी है वो निश्चित तौर पर यहाँ पर कहीं ना कहीं एक उसका BJP का यहाँ पर बढ़ता हुआ प्रभाव महसूस जरूर किया जा सकता है। नक्सलबाड़ी में संतोष के साथ पंचानन मिश्रा, Rajyasabha TV.